Hello everyone and welcome to my YouTube channel. और इस मज़ेदार वीडियो में हम बनाएंगे साइन अप पेज हमारे Resume Builder प्रोजेक्ट का, ठीक है। साइन अप से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें होंगी वो हम इस वीडियो में बनाएंगे। तो या तुम इस वीडियो को आराम से देखना, समझना एक एक चीज़ को और उसे फिर खुद प्रैक्टिकल करना। ज़्यादा अच्छा ये रहेगा कि वीडियो देखते हुए तुम कोड करो, उससे ज़्यादा अच्छे से समझ पाओगे। बाकी अगर तुम्हें मेहनत नहीं करनी है, वीडियोस नहीं देखनी है और डायरेक्ट सोर्स कोड चाहिए तो वो पेड होगा और वो तुम्हें डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, बहुत ही रीजनेबल प्राइस में तुम उसको डाउनलोड भी कर सकते हो। लेकिन अगर तुम सीखने में इंटरेस्टेड हो तो पूरे प्लेलिस्ट को देखो, वीडियो को अच्छे से समझो और खुद बनाओ। इससे तुम्हें लर्निंग एक्सपीरियंस भी मिलेगा जो कि उस बने बनाए कोड से ज़्यादा वैल्यूबल होगा। तो अगर तुम सीखना चाहते हो तो इस वीडियो को पूरा देखना। और हाँ, अगर तुम मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हो तो please hit that subscribe button ताकि तुम एक सब्सक्राइबर बन जाओ और मैं तुम्हें बढ़ते हुए नंबरों में देखूं एज अ सब्सक्राइबर और खुश हूं और और वीडियोस बनाऊं, ठीक है। मुझे लग नहीं रहा कि मैं ज़्यादा प्रोजेक्ट्स और बनाऊंगा, मैं कुछ प्रोजेक्ट्स और बनाऊंगा इस चैनल पे और उसके बाद शायद मैं दूसरे टाइप की वीडियोस इस पे डालना स्टार्ट कर दूं क्योंकि कुछ खास अच्छा रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा। तो या देखते हैं कब तक हम इसे खींच सकते हैं। तो बहुत बकवास हो गई, without wasting any time let's get started, ठीक है। तो सबसे पहले मैं उन फ्रंट एंड फाइलों को दिखाता हूँ जो हम इस प्रोजेक्ट में यूज करेंगे। ये पूरा फ्रंट एंड फाइल है जितने हैं, इस सबको तुम डिस्क्रिप्शन में लिंक से डाउनलोड कर सकते हो फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है। फ्रंट एंड की फाइल है, यह टाइल्स क्या है तो टाइल्स है कुछ बैकग्राउंड है जिनको हम यूज करेंगे अपने प्रोजेक्ट में, मैं दिखाऊंगा कहाँ, और काफी कूल होने वाला है, ठीक है। और बाकी हमारा ये लॉगिन पेज है, तुम देख सकते हो ये हमारा लॉगिन पेज है, ठीक है। ऐसे हमारे पास यहाँ पे रजिस्ट्रेशन पेज है, तो ऐसे ढेर सारे हमारे पास यहाँ पे पेजेस हैं, ठीक है। हमारे पास यहाँ पे रिज्यूम का भी देख सकते हो, ये रिज्यूम का एक पेज है और काफी कूल है, राइट। तो अब हम क्या करेंगे, तो सबसे पहले हम अपने जैम फोल्डर में चले जाते हैं। यहाँ पे मैं अपने अपना जैम सर्वर है, यहाँ पे मैं अपाची और माईसीक्वल को स्टार्ट कर लेता हूँ, ठीक है। ये बहुत ही सिंपल प्रोसेस है, आप कोई भी कर सकता है, ये तो बताने वाली चीज़ नहीं है। और यहाँ पे मैं अपना सर्वर डायरेक्टरी खोल लेता हूँ, ये एच टी डॉक्स डायरेक्टरी है, देख सकते हो, this S S D XAMPP H T docs. यहाँ पे मैं एक फोल्डर बना लेता हूँ जिसको मैं नाम देता हूँ Resume Builder, ठीक है, Resume Builder. और Resume Builder का हमने यहाँ पे फोल्डर बना लिया और यहाँ पे मैं इसको अपने लोकल सर्वर पे खोल लेता हूँ, स्लैश Resume Builder, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हो हमने यहाँ पे खोल लिया। और अब मैं क्या करता हूँ, अपने फ्रंट एंड फाइलों को इसके अंदर मूव कर देता हूँ। मैं Resume Builder पे जाता हूँ और इसके अंदर जितने भी फ्रंट एंड फाइल हैं सबको कॉपी करते हैं और मैं इसको Resume Builder के अंदर मूव कर लेता हूँ यहाँ पे, मतलब कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ यहाँ पे, ठीक है। ये मैंने कॉपी पेस्ट कर लिया और अब इस फोल्डर को हम बंद कर देते हैं, ठीक है। और यहाँ पे इसको राइट क्लिक करके अगर तुम विंडो 10 यूज कर रहे हो तो तुम्हें यहीं पे ऑप्शन दिख जाएगा open with V S code, अगर तुम्हारे सिस्टम में वी एस कोड डला हुआ है तो। नहीं तो अगर तुम विंडो 11 यूज कर रहे हो जो कि मैं यूज कर रहा हूँ, तो यहाँ पे शो मोर ऑप्शन पे तुम्हें क्लिक करना है और यहाँ पे ओपन विथ कोड पे क्लिक कर देना, तो तुम्हारा कोड एडिटर में तुम्हारा ये फोल्डर खुल जाएगा कुछ इस तरीके से, ठीक है। मैंने ऑलरेडी जूम इन कर रखा है ताकि तुम्हें समझने में दिक्कत ना हो और कोड तुम्हें अच्छे से दिखे, ठीक है।
और बाकी हम इसको अपने ब्राउज़र में खोल लेते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे साइन अप की चीज़ बनाएंगे, right. Sign up dot P H P जो है, जो कि हमारा register dot H T M L के अंदर है। तो हम यहाँ पे जाते हैं और साइन अप, सॉरी मैं रजिस्टर नाम देने वाला हूँ इस फाइल को। तो यहाँ पे सबसे पहले register dot H T M L को हम register dot P H P दे देते हैं नाम, एंड यहाँ पे आ जाते हैं, ठीक है। और यहाँ पे आके रिफ्रेश कर देते हैं। यहाँ पे देखो ढेर सारी हमें फाइलें दिख रही हैं। और यहाँ पे हम फोल्डर स्ट्रक्चर भी एक दे देते हैं। हम यहाँ पे आते हैं और यहाँ पे एक नया फोल्डर बनाते हैं एसेट्स का, ठीक है। और टाइल्स वाली फाइल्स को उसके अंदर मूव कर लेते हैं, ठीक है। ये हमने टाइल्स वाली फाइल को इसके अंदर मूव कर दिया। और यहाँ पे एक और फोल्डर बना देते हैं आ, क्लास, ठीक है। इसके अंदर हम अपनी क्लासेस रखेंगे, मतलब PHP फाइलें रखेंगे जिन पे हम क्लासेस बनाएंगे। और यहाँ अभी ज़्यादा कुछ तो हमें करने की ज़रूरत नहीं है। बाकी हम ये इसको एसेट खोल के इसके अंदर इमेजेस लिख देते हैं, इमेजेस, ठीक है। और टाइल्स एक्चुअली इमेज ही एक टाइप का, तो इसको भी इमेज के अंदर रख देते हैं। और ठीक है, रिज्यूमे, ठीक है। तो ये हो गया एसेट्स अंदर रख दिया हमने इमेजेस के। और बैक आते हैं। बाकी ये जो लोगो है ये भी एक टाइप का इमेज है, तो एसेट्स के अंदर जाके इमेजेस में हम आ, इसको यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं एज एन लोगो। और या हमारा इतना ही है। बाकी रजिस्टर है, एसेट्स है। यहाँ पे हम एक और फोल्डर बना लेते हैं, आ, या ऐसे फोल्डर नहीं बनाते हैं हम, डायरेक्ट इसके अंदर बना सकते हैं एसेट्स के अंदर। यहाँ पे इंक्लूड इंक्लूड्स, ठीक है। ये फाइल है जो हम फाइलों में इंक्लूड करेंगे, वो फाइलें इसके अंदर रहेंगी। तो कुछ इस तरीके से हमने अपना पूरा बना लिया। बाकी इन फाइलों में हम समय के हिसाब से चेंजेस करेंगे, तो उसकी कोई दिक्कत लेने वाली बात नहीं है, ठीक है। और अब हम आते हैं यहाँ पे अपने ब्राउज़र पे और register dot P H P को खोल लेते हैं। तो हमने यहाँ पर register dot P H P को खोला है, तो तुम देखोगे यहाँ पे हमें एक लोगो दिख रहा था जो अब नहीं दिख रहा क्योंकि हमने लोगो को मूव कर दिया। साथ ही यहाँ पे ऊपर एक टाइटल दिख रहा था, वो भी नहीं दिख रहा क्योंकि हमने जैसी बात है उसको भी मूव कर दिया। तो सबसे पहले तो हमें इसको वर्किंग बनाना है, ठीक है। तो उसके लिए हम पहले डेटाबेस में अपना डेटाबेस बना लेते हैं। और मैं इस वाले पेज को थोड़ा जूम कर लेता हूँ क्योंकि मेरी स्क्रीन 28 इंच की है, तो मैं भी तुम्हें सही से ना दिख रहा हो, तो मैं इसको थोड़ा बड़ा कर देता हूँ ताकि तुम्हें चीज़ें सही से दिखे, ठीक है। तो मैंने इसको बड़ा कर लिया। मैं यहाँ पे आता हूँ और अपने एक टेबल बनाते हैं हम न्यू, और यहाँ पे लिख देते हैं Resume Builder, ठीक है। मैंने क्रिएट कर देता हूँ टेबल को। अब इस टेबल के अंदर हमें डेटा मतलब टेबल्स, इस डेटाबेस के अंदर हमें टेबल्स क्रिएट करने हैं। तो मैं यहाँ पे यूजर्स नाम से क्रिएट करता हूँ और इसको, इसमें हमें ज़्यादा कुछ नहीं देना है फिलहाल के लिए। हमें नेम, ईमेल एड्रेस, पासवर्ड देना है। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले चीज़ देता हूँ आईडी, जो कि ऑटो इंक्रीमेंट रहेगी, जाहिर सी बात है, ताकि हम इसको आइडेंटिफाई कर पाए यूनिकली। और यहाँ पे रहेगा हमारा फुल नेम।
ठीक है। Then हमारे पास यहाँ पर रहेगा email ID and then हमारे पास यहाँ पर रहेगा पासवर्ड, ठीक है। तो मैं यहाँ पे पासवर्ड को 250 कैरेक्टर्स दे देता हूँ और ईमेल आईडी को भी 250 कैरेक्टर्स दे देता हूँ एज एन वारकैर कैरेक्टर, ठीक है। और फुल नेम को भी हम वारकैर कर लेते हैं, 250 दे देते हैं। इंट को हम ब्लैंक छोड़ देंगे, हमें आपको वैल्यू देने की जरूरत नहीं है। ईमेल आईडी जो है वो भी यूनिक होगी हमारे इस प्रोजेक्ट के लिए, तो तुम चाहो तो यहाँ से एट्रीब्यूट दे सकते हो, इसे एट्रीब्यूट कह रहा हूँ, यहाँ पे दे सकते हो यूनिक, ठीक है। यूनिक दोगे तुम सिंपली क्लिक करके ओके कर देना, तब ये यूनिक हो गया, मतलब ईमेल आईडी रिपीट नहीं हो सकती इस डेटाबेस में। अगर होगी तो ये डेटाबेस माईएसक्यूएल ही एरर देने लगेगा, ठीक है। तुम इस चीज़ को खुद से भी चेक कर सकते हो, बट अगर नहीं कर पाए, मान लो किसी तरीके से बाईपास हो गया वो, तो माईएसक्यूएल इंसर्ट होने ही नहीं देगा डुप्लीकेट ईमेल आईडी को, ठीक है। इसलिए हमने यहाँ पे दे दिया। तो ये हमारा हो गया, हम इसे सेव कर देते हैं। सेव किया हमने तो हमारे पास यहाँ पे यूजर्स टेबल आ गया बेसिक डिटेल्स के साथ, ठीक है। इसमें फुल नेम, ईमेल, पासवर्ड है। ओके, यहाँ पे आ गया हमारा फुल नेम, ईमेल, पासवर्ड, और हम इसको ओपन कर लेते हैं अपने, ओके ऑलरेडी ओपन नहीं है, ये रहा रजिस्टर डॉट पी एच पी में। तो सबसे पहली बात तो हम जाहिर सी बात है हेडर और फुटर्स को सेपरेट करेंगे, क्योंकि हेडर फुटर्स हम बार बार तो रिपीट करेंगे नहीं, राइट। तो मैं अपने एसेट फोल्डर में जाता हूँ, इंक्लूड्स में जाता हूँ और यहाँ पे फाइल बना लेता हूँ हेडर डॉट पी एच पी, ठीक है। और इसी के साथ मैं यहाँ पे एक और बना लेता हूँ न्यू फाइल footer dot P H P. अब यहाँ पे वो फाइल होंगी जो कि कॉमन होगी हमारे सभी प्रोजेक्ट्स में। तो यहाँ पे मैं जाता हूँ और यहाँ पे एक और हम फाइल बना लेते हैं navbar dot P H P, ठीक है। तो ये तीन हमने फाइलें बना ली। अब navbar dot P H P बनाई है, आगे हम इस्तेमाल करेंगे, देखेंगे हम क्यों बनाई है, पर फिलहाल हेडर फुटर इस वाले पेज के लिए ज़रूरी है। तो मैं यहाँ पे जाता हूँ अपने साइन अप कहाँ गया हमारा रजिस्टर डॉट पी एच पी पे, और यहाँ पे टॉप से हम यहाँ से उठाना स्टार्ट करते हैं, नीचे की तरफ आते हैं और आ, या बॉडी तक, बॉडी तक हम यहाँ से इसे कट कर लेते हैं, सेव करते हैं इस चीज़ को और हेडर में जाके यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं, ठीक है। सेम हम फुटर में आते हैं, फिलहाल वैसे मुझे लगता नहीं फुटर में हमने कुछ लिखा हुआ है रजिस्टर डॉट पी एच पी के अंदर, बट फिर भी मैं बॉडी और एच टी एम एल टैग जो एंड हो रहा है इसको कट कर लेता हूँ और हेडर डॉट पी एच पी के अंदर और सॉरी फुटर डॉट पी एच पी के अंदर पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। तो ये मैंने टुकड़ों में बांट लिया। अब हम अगर देखेंगे तो जाहिर सी बात है ये बिना सी एस एस बिना स्टाइलिंग के देख सकते हो कितना खराब लग रहा है, राइट। तो हमें इस फाइल को इसके अंदर इंक्लूड करना है, तो हम यहाँ पे टॉप पे जाएंगे और यहाँ पे P H P start, P H P end लिख लेंगे और यहाँ पे लिख लेंगे भाई रिक्वायर है। क्या रिक्वायर है, तो एसेट्स के अंदर इंक्लूड्स के अंदर header dot P H P required है। फिर अच्छा ठीक है, तो यहाँ पे हम इसे रिक्वायर्ड लिख लेते हैं, डॉट स्लैश लगाते हैं, इसका मतलब करंट डायरेक्टरी, ठीक है। तो ये रिक्वायर हो गया। अब हम रिफ्रेश करते हैं तो देखोगे वापस से हमारा वो लुक आ गया। सेम इस चीज़ को हम कॉपी कर लेंगे यहाँ से और नीचे आके यहाँ पे पेस्ट कर देंगे और ऐसे यहाँ पे हेडर की जगह लिख देंगे इस बार फुटर, ठीक है, फुटर। रिफ्रेश करते हैं तो यहाँ पे अभी फुटर में हमारा कुछ कुछ था नहीं तो यहाँ पे दिख गया। अब ये लोगो की बात कर लेते हैं, ठीक है। तो चलो यहाँ पे आते हैं और हमारा यहाँ पे लोगो कहाँ पे दिख रहा है, लोगो दिख रहा है यहाँ पे, लोगो डॉट पी एन जी। अब ये है dot slash asset slash images slash, ठीक है, इस एड्रेस पे ये लोगो है, हमने मूव किया था प्रोजेक्ट के स्टार्टिंग में ही। यहाँ पे आके हम रिफ्रेश करते हैं तो हमें हमारे यहाँ पे लोगो भी दिख रहा है और cv maker नाम नहीं है, हम नाम कुछ और देना चाह रहे हैं तो वो हम देख लेंगे कैसे करेंगे, उसकी कोई दिक्कत लेने वाली बात नहीं है, ठीक है। तो cv maker रजिस्टर, राइट, यहाँ पे हम जाते हैं टॉप पे और अभी देखोगे तो ये हेडर डॉट पी एच पी के अंदर टाइटल लिखा हुआ है पेज का, राइट, जो कि हेडर डॉट पी एच पी हम लॉगिन, राइट, डैशबोर्ड, रिज्यूम हर जगह इंक्लूड करने वाले हैं, तो टाइटल तो सेम नहीं रख सकते हम, राइट, टाइटल डायनेमिक रहना चाहिए। तो हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे अपने हेडर सेक्शन में आएंगे और जहाँ पे हम टाइटल दे रहे हैं इसे, ये वाला, यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे हम इसे एज एन वेरिएबल दे देंगे, पास कर देंगे टाइटल, ठीक है, और इसके आगे एट द रेट लगा देंगे। इन केस अगर टाइटल वेरिएबल नहीं पास हुआ है तो यहाँ पे ब्लैंक देखिए एरर ना आए, ठीक है। तो या अब यहाँ पे हमें दिखाएंगे कैसे इस चीज़ को, तो यहाँ पे सिंपली रजिस्टर में जाएंगे और जहाँ पे हमने हेडर फाइल इंक्लूड किया ठीक इसके ऊपर, क्योंकि अब हमने यहाँ पे इसे इंक्लूड कर लिया है तो हेडर डॉट पी एच पी के अंदर जितना भी कोड है वो इस पे इसके कोड का भी पार्ट है। तो हम यहाँ पे अगर कोई वेरिएबल क्रिएट करेंगे तो उसे हम हेडर डॉट पी एच पी के अंदर एक्सेस कर सकते हैं। जैसे अगर मैं यहाँ पे टाइटल क्रिएट करता हूँ, टाइटल, और यहाँ पे लिखता हूँ क्या है हमारा रजिस्टर ना, लिखता हूँ register resume builder, builder, okay. तो ये जो वेरिएबल हमने यहाँ पे क्रिएट किया है ये हमारा हेडर डॉट पी एच पी के अंदर एक्सेसिबल होगा। मैं रिफ्रेश करता हूँ तो देखो register slash pipe resume builder यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है। और यहाँ पे साइट आइकन हमने लगाया था पर साइट आइकन दिख नहीं रहा। हम हेडर डॉट पी एच पी के अंदर जाते हैं और यहाँ पे अब तुम देखोगे तो साइट आइकन है पर ये नहीं है। अब देखो यहाँ पे एक कॉम्प्लिकेटेड चीज ये है कि जैसे लोगो डॉट पी एन जी है पर ये इंक्लूड डॉट इंक्लूड्स के अंदर हेडर डॉट पी एच पी है। इसके लिए एड्रेस क्या होगा, इसके लिए एड्रेस होगा भाई एक स्टेप पीछे जाना है इमेजेस फोल्डर के अंदर लोगो डॉट पी एन जी। पर हम इसको यूज कहाँ कर रहे हैं, हम रजिस्टर डॉट पी एच पी के अंदर कर रहे हैं। तो हम रजिस्टर डॉट पी एच पी file के रेफरेंस में लोगो डॉट पी एन जी का एड्रेस क्या होगा वो यहाँ पे यूज करेंगे। जैसे मैं ये कहना चाह रहा हूँ, अगर मैं यहाँ पे स्लैश इमेजेस स्लैश लिखूं तो देखो इस स्लैश डबल डॉट का मतलब क्या होता है, पीछे एक लेवल, तो एक लेवल पीछे है तो एसेट्स के अंदर आ गया, फिर इमेजेस के अंदर गया, तो लोगो डॉट पी एन जी से यहाँ मिल जाना चाहिए। अगर मैं रिफ्रेश करता हूँ तो देखो कुछ नहीं हो रहा है, पर तुम बोलोगे एड्रेस तो सही है। एड्रेस सही है अगर तुम सिर्फ हेडर डॉट पी एच पी को एक्सेस कर रहे होते तो, पर हम हेडर डॉट पी एच पी को एक्सेस नहीं कर रहे हैं, हम एक्सेस कर रहे हैं रजिस्टर डॉट पी एच पी को। तो हम यहाँ पे रजिस्टर डॉट पी एच पी के रेफरेंस में एड्रेस देंगे जो कि है एसेट्स करंट फोल्डर स्लैश, कुछ इस तरीके से, ठीक है। अब यहाँ पे अगर रिफ्रेश करेंगे हम देखोगे यहाँ पे हमारा साइट आइकन हमें मिल गया। तो ये हमने यहाँ पे कुछ फाइलों को सेटअप तो कर लिया परफेक्टली। अब यहाँ पे देखेंगे तो ये रजिस्टर डॉट पी एच पी है, यहाँ पे full name, email address, password मांग रहा है।
चलो हम अपना देख लेते हैं, फॉर्म को रेडी करवा लेते हैं, ठीक है। और साथ ही हम नीचे को, नीचे वाले इनको लिंक्स भी दे देंगे, वो हम देख लेंगे कैसे करेंगे। हम अपने अपने रजिस्टर डॉट पी एच पी के अंदर, और यहाँ पे cv maker लिखा हुआ है, हम cv maker नहीं, हम resume builder यूज़ करेंगे as a name, resume builder, ठीक है, परफेक्ट। रिफ्रेश, तो देख सकते हो Resume Builder यहाँ पे नाम अच्छा लग रहा है। क्रिएट योर न्यू अकाउंट, और यहाँ पे फुल नेम, ईमेल आईडी और यहाँ पे पासवर्ड देना है, देन रजिस्टर पे क्लिक करना है और हमारा अकाउंट रजिस्टर हो जाएगा अगर हम ऑलरेडी रजिस्टर्ड नहीं होंगे तो, ठीक है। अब ये फुल नेम हो गया और ये फॉर्म कोई यहाँ पे फॉर्म स्टार्ट हो रखा है, ये रहा। मैं यहाँ पे जाता हूँ और यहाँ पे सबसे पहले इसे मेथड दे देते हैं पोस्ट, नहीं तो ठीक है पोस्ट, और एक्शन दे देते हैं। एक्शन का क्या सीन है कि एक्शन के लिए हम यहाँ पे एक फाइल बना लेते हैं सेपरेट एसेट्स के अंदर। अब यहाँ पे किसी के अंदर देने की हमें ज़रूरत नहीं है, तो हम यहाँ पे सिंपली बाहर ही बना लेंगे एक्शन डॉट पी एच पी, ठीक है। एक्शन डॉट पी एच पी किससे हम सारे फॉर्म सबमिशन या एक्शंस को मैनेज करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम आ जाते हैं अपने रजिस्टर डॉट पी एच पी के अंदर और यहाँ पे हम दे देते हैं, कहाँ गया हमारा, ठीक है। तो यहाँ पे हम एक्शन के अंदर दे देते हैं एक्शन स्लैश रजिस्टर डॉट पी एच पी, ठीक है। अब देखोगे तो मैंने ऐसा एड्रेस क्यों दिया, हमने तो ऐसा कुछ क्रिएट नहीं किया था। हम यहाँ पे एक फोल्डर बना लेते हैं एक्शंस का, ठीक है, और इसके अंदर रजिस्टर डॉट पी एच पी को लिख लेते हैं, ठीक है। ये रजिस्टर डॉट पी एच पी हो गया। यहाँ पे हम एक्शन को मैनेज करेंगे, रजिस्टर डॉट रिलेटेड से रिलेटेड एक्शंस होंगे, ठीक है। तो हम ऐसे लॉगिन के लिए login dot P H P, form submission के लिए सबमिट डॉट पी एच पी, ऐसे अलग अलग फाइलें बनाएंगे ताकि तुम्हें सारा कोड सेपरेट मिले और तुम्हें समझने में आसानी हो, इसलिए हम ऐसा कर रहे हैं, सिंगल फाइल में ना रख के, ठीक है। तो या यहाँ से हम इसको हटाते हैं फिलहाल के लिए और इसे मैं बंद कर देता हूँ, ठीक है। रजिस्टर डॉट पी एच पी हो गया हमारा और ये हो गया हमारा। अब बाकी हम नीचे हम नेम्स दे देते हैं, जैसे कि हमारा नीचे की तरफ आते हैं, ये फुल नेम है, इनपुट पे अभी किसी भी तरीके का नेम नहीं दे रखा, राइट। तो यहाँ पे मैं इसे नेम दे देता हूँ फुल नेम, ठीक है। फिर हम नीचे आते हैं, ये ईमेल है, तो यहाँ पे हम नेम दे देते हैं ईमेल आईडी, ठीक है। और लास्ट में हमारा हो गया पासवर्ड, तो हम यहाँ पे नेम दे देंगे नेम पासवर्ड, ठीक है। बाय डिफॉल्ट इन सबको हम रिक्वायर्ड रखते हैं ताकि ब्लैंक सबमिशन ना हो पाए। हम बैकएंड में भी वैलिडेट करेंगे, बट फिलहाल के लिए हम यहाँ पे रिक्वायर्ड लिख देते हैं, रिक्वायर्ड रिक्वायर्ड, ठीक है, ये हो गया हमारा। तो full name, email, password. Okay, मैं रिफ्रेश करता हूँ, रजिस्टर पर क्लिक करता हूँ, तो जैसे बात है ये बोल रहा है कि भाई पहले इनपुट डालो इसमें, और मैं यहाँ पे ईमेल आईडी डाल देता हूँ मोनोगिरी, और सॉरी नेम पूछ रहा है ना, सॉरी मैं नेम डाल देता हूँ मोनोगिरी, यहाँ पे ईमेल आईडी डाल देता हूँ मोनोगिरी, और पासवर्ड डाल देता हूँ one two three four five six. तो हमने पासवर्ड डाल दिया, यहाँ पे नेम डाल दिया, और यहाँ पे हम रजिस्टर पे क्लिक करते हैं। अब हमने रजिस्टर पे क्लिक किया, देख सकते हो action slash register dot P H P पे आ चुका है हमारा पेज। तो हम register dot P H P H P पे जाते हैं और यहाँ पे इस चीज़ को प्रिंट आर करवा लेते हैं। अगर print R under dollar score post, यहाँ पे सेव करते हैं, यहाँ पे रिफ्रेश करते हैं, तो तुम देखोगे मोनोगिरी और ईमेल आईडी हमारा पासवर्ड यहाँ पे हमें मिल रहा है परफेक्ट तरीके से। अब हम चलो कुछ क्लासेस बना लेते हैं। सबसे पहले हम जाते हैं, हम बहुत ही बेसिक लेवल का ऊप्स इसमें यूज करेंगे ताकि जो बिगिनर्स उनको समझने में आसानी हो। तो हम यहाँ पे क्लासेस में जाएंगे और यहाँ पे एक न्यू फाइल बना लेते हैं, database dot class dot P H P. ठीक है, database dot class dot P H P जरूरी नहीं है तुम इसी फॉर्मेट को लो, तुम direct database dot P H P भी दे सकते हो, इसको कोई दिक्कत नहीं है, बट मैं दे रहा हूँ database dot class dot P H P, मुझे अच्छा लगता है देना। ठीक है, तो और ऐसी रजिस्टर को, सॉरी मैं यहाँ पे भूल गया, मैं को रजिस्टर को भी ऐसी देना था register dot action dot P H P, ताकि मुझे पता रहे कि ये एक एक्शन है और ये एक क्लास है। ठीक है, तो वापस से हम इस चीज़ को चेंज कर लेंगे अपने रजिस्टर में। ठीक है, कहाँ गया हमारा, हम जहाँ पे फॉर्म सबमिट कर रहे थे हमारा है register dot P H P और फॉर्म मेथड ये रहा, इसको हम थोड़ा अंदर कर लेते हैं, ज़्यादा ही बाहर हो रखा है। Register dot action dot P H P. Okay, हम बैक आते हैं, रिफ्रेश करते हैं, फिर से मोनोगिरी मोनोगिरी one two three four five six, then register पे क्लिक करते हैं, तो देखोगे register dot action dot P H P पे आ गया। ठीक है, अब इसे पता रहेगा कि ये एक्शन है और ये क्लास है। ठीक है, मैं डेटाबेस पे आता हूँ यहाँ पे और यहाँ पे PHP स्टार्ट करता हूँ और यहाँ पे क्लास बनाता हूँ, क्लास जिसको मैं नाम देता हूँ डेटाबेस। ठीक है, ये हमने क्लास का नाम दे दिया और इस क्लास को हम क्या करेंगे, तो इस क्लास को अपने register dot action dot P H P में इंक्लूड कर लेंगे। ठीक है, कैसे, तो हम सिंपली ऊपर जाएंगे और यहाँ पे लिख लेंगे भाई रिक्वायर है क्या, करंट फोल्डर जो है हमारा उसे तुम्हें पीछे जाना है। पीछे जाने के बाद क्या करना है, पीछे जाने के बाद तुम्हें जाना है एसेट्स के अंदर, उसके बाद तुम्हें जाना है क्लास के अंदर, उसके बाद तुम्हें जाना है database dot class dot P H P के अंदर। देखो कितना कूल लग रहा है, राइट? ऐसा लग रहा है कि हम बहुत बड़े प्रोग्रामर हैं। <laughs> कभी कभी इस तरीके को फॉलो करने से लगता है कि तुम बहुत अच्छे प्रोग्रामर हो और उस, उससे मोटिवेशन मिलता है। मजाक नहीं कर रहा हूँ, बहुत बार बहुत लोगों के साथ ऐसा होता है, मेरे साथ तो होता है, बाकियों को पता नहीं। ठीक है, मैं इसको सेव कर देता हूँ और यह हमारा यहाँ पे होगा काम। अब हम यहाँ पे डेटाबेस को क्रिएट कर लेंगे। ठीक है, सबसे पहले हम डेटाबेस को यहाँ पे क्रिएट करने के लिए क्या करेंगे, यहाँ पे कुछ वेरिएबल दे देंगे, जैसे प्राइवेट डॉलर होस्ट, ठीक है, होस्ट हमारा जो है लोकल होस्ट होगा। फिर यहाँ पे देंगे हम प्राइवेट, क्या कहते हैं, यूजर नेम, जो कि हमारे केस में रूट होगा। देन यहाँ पे हम देंगे प्राइवेट यूजर, होस्ट हो गया, यूजर नेम हो गया। देन यहाँ पे हम देंगे डेटाबेस, डेटाबेस, और यहाँ पे हम लिख देंगे हमारा होस्ट हो गया, यूजर नेम हो गया, डेटाबेस, और डेटाबेस है हमारा Resume Builder, ठीक है। देन प्राइवेट, और यहाँ पे देंगे पासवर्ड। पासवर्ड जो है वो होगा हमारा यहाँ पे ब्लैंक, क्योंकि हमने यहाँ पे बाय डिफॉल्ट XAMPP के अंदर पासवर्ड ब्लैंक रहता है। और ये सारे प्राइवेट क्यों है, तो प्राइवेट मतलब इस क्लास के अंदर ही एक्सेसिबल है, क्लास के बाहर इसे एक्सेस नहीं किया जा सकता, ठीक है। इस तरीके से हमारा हो गया। अब हम यहाँ पे एक कंस्ट्रक्टर बनाएंगे, फंक्शन कंस्ट्रक्ट। कंस्ट्रक्ट क्या होता है, कंस्ट्रक्ट वो फंक्शन होता है जो सबसे पहले चलता है जब भी हम किसी क्लास का एक इंस्टेंस बनाते हैं या ऑब्जेक्ट बनाते हैं। तो यहाँ पे कंस्ट्रक्ट हो गया, ठीक है। यहाँ पे मैं लिखता हूँ, ठीक है, कंस्ट्रक्ट में मैं क्या लिखूंगा, तो यहाँ पे मैं सिंपली MySQL का एक ऑब्जेक्ट है हमारे पास, ठीक है, न्यू MySQL आई, इसके अंदर मैं पास कर लूंगा इन सभी को, host, right, then user name, then database, host, user name, database, then password, ठीक है, कि हम इसको रिटर्न कर देंगे सिंपली कुछ इस तरीके से, ठीक है। अब मैं यहाँ पे आ जाता हूँ अपने, कहाँ गया हमारा, तुम चाहो तो यहाँ पे बना सकते हो इंस्टेंस इसका, या चाहो तो डेटाबेस के फाइल के अंदर ही बना सकते हो कुछ इस तरीके से। D B is equal to dollar, dollar कह रहा हूँ, न्यू डेटाबेस, कुछ इस तरीके से, ठीक है। तो यहाँ पे तुम कहीं बना सकते हो, पर उससे बनाने से पहले अभी देखो ये एरर देगा। एरर क्यों देगा मैं बताता हूँ। जैसे हम इसका अगर यहाँ पे इंस्टेंस बनाएं, यहाँ पे न्यू डेटाबेस, और एक चीज़ और होती है कि जब तक तुम इसका इंस्टेंस नहीं बनाओगे इसके अंदर कोई चीज़ नहीं चलती। अगर मैं यहाँ पे रिफ्रेश सेव करके रिफ्रेश करूँ तो देखो कुछ नहीं आ रहा है, क्योंकि इसके अंदर की कोई चीज़ नहीं चल रही है। पर जैसे मैं इसका इंस्टेंस बनाऊंगा तो देखो ये एरर देगा, मैं बताऊंगा वो एरर क्यों देगा, वार्निंग देगा काइंड ऑफ, ठीक है। तो देखो यहाँ पे वार्निंग दे रहा है कि भाई undefined variable host user name database password. अब तुम कहोगे हमने पर वेरिएबल्स बनाया है पर नीचे एक्सेस क्यों नहीं हो रहा? अभी वो इसलिए नहीं हो रहा क्योंकि जब हम क्लासेस के अंदर वेरिएबल्स बनाते हैं तो वो मेंबर फंक्शन होते हैं या मेंबर वेरिएबल्स होते हैं, उनको एक्सेस करने के लिए हमें बताना होता है कि भाई इस क्लास के इस वेरिएबल को मैं एक्सेस करना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पे सिंपली दिस लिखना पड़ेगा, ठीक है, दिस Dollar sign this arrow sign then host, variable लिखना पड़ेगा बिना उसके डॉलर साइन के, ठीक है। ये अपने आप उससे गेट कर लेगा। जैसे मैं इसे सेव करूं और यहाँ पे रिफ्रेश करूं तो देखोगे ऊपर वाली वार्निंग चली जाएगी, देखो होस्ट वाली वार्निंग चली गई, ठीक है। तो ऐसे हम सबके साथ कर लेते हैं, arrow sign this arrow sign, इसके साथ भी दिस एरो साइन, ठीक है। तो ये हो गया हमारा। हम रिफ्रेश करेंगे तो हमारा एरर खत्म। अब ये बोल रहा है access denied for user root at the rate local host, okay host user name database, okay. हमने यहाँ पे देखो गलत उसमें दे दिया है, क्या कहते हैं, गलत ऑर्डर में दे दिया है। हमें ऐसे नहीं देना, हमें सबसे पहले देना होता है पासवर्ड, हमें डेटाबेस से पहले देना होता है, ठीक है। तो हम यहाँ पे आते हैं और यहाँ पे हम पेस्ट कर देते हैं, सेव कर देते हैं कि ये गड़बड़ हो गई, सेव। अब रिफ्रेश करते हैं तो देखोगे एरर हमारा चला गया, मतलब हमारा डेटाबेस जो है वो कनेक्ट हो गया, ठीक है। और इसी के साथ हमने यहाँ पे डेटाबेस अपना कनेक्ट कर लिया है। तुम चाहो तो इसको इसका एरर वैलिडेशन बना सकते हो कि अगर डेटाबेस में किसी तरीके का एरर आया तो प्रोजेक्ट ना चले, उसे करना आसान है। तुम गूगल कर लो, इस चीज़ का सोल्यूशन तुम्हें मिल जाएगा, पर मैं नहीं करना चाह रहा तो मैं नहीं कर रहा। यहाँ पे हम आते हैं और यहाँ पे सिंपली रजिस्टर एक्शन डॉट पीएचपी पे जाते हैं और यहाँ पे सबसे पहले बना लेते हैं भाई डॉलर अंडरस्कोर पोस्ट, ठीक है। अगर है तभी ये चले, एल्स क्या हो, एल्स हम चाहते हैं कि हमारा पेज रिडायरेक्ट हो जाए। कहाँ रिडायरेक्ट हो जाए? तो भाई हम चाहते हैं कि हमारा पेज रिडायरेक्ट हो जाए। अब जैसे ये database dot class dot P H P है ना, हम इसको चाहें तो डायरेक्ट ऐसे बना सकते हैं, पर क्योंकि हम हेडर वाली चीज़ को बहुत बार यूज़ करने वाले हैं तो हम ऐसे नहीं बनाएंगे। तो हम क्या करेंगे, हम क्लास में जाते हैं और यहाँ पे एक और फाइल बना देते हैं function dot class dot P H P, ठीक है। इसके अंदर हम अपने सारे फंक्शंस बनाएंगे जिनको हम अलग-अलग जगहों पे यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे सिंपली क्लास फंक्शन बना लेते हैं। ओके राइट, सॉरी मैं भूल गया था, फंक्शंस हम यूज़ नहीं कर सकते, फंक्शन रिजर्व कीवर्ड होता है तो फंक्शंस बना देते हैं, ठीक है। तो या एरर देख सकते हो चला गया। तो यहाँ पे अब हम क्या करेंगे, इसका अभी एक इंस्टेंस बना लेंगे डॉलर, और यहाँ पे फंक्शन को एफ एन नाम के इंस्टेंस में हम बनाएंगे, एफ एन वेरिएबल में, और यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ भाई न्यू फंक्शंस, ठीक है, कुछ इस तरीके से। तो इसके अंदर हमारे सारे फंक्शन होंगे जिसको हम इस ऑब्जेक्ट के थ्रू एक्सेस करेंगे। अब ये हो गया हमारा, ठीक है। और मैं अब फंक्शंस के अंदर चाहूँ तो डेटाबेस भी यूज़ कर सकता हूँ, जहाँ मैंने डेटाबेस इंक्लूड कर रखा है वहाँ पे सिर्फ, जैसे मैंने यहाँ पे डेटाबेस इंक्लूड कर रखा है तो डेटाबेस के अंदर लिखा हुआ सारा कोड इस पेज का पार्ट है, और इसके नीचे अगर मैं फंक्शन को भी इंक्लूड कर दूँ तो मैं फंक्शंस के अंदर डेटाबेस को यूज़ कर सकता हूँ, ठीक है। यहाँ पे सिंपली मुझे लिखना है function dot class dot P H P और हमारा काम हो गया, ठीक है। तो हम यहाँ पे आते हैं और जैसे सबसे पहला हम अपना फंक्शन बनाते हैं यहाँ पे रिडायरेक्ट का, ठीक है। यहाँ पे मैं एक वेरिएबल बनाता हूँ पब्लिक फंक्शन रीडायरेक्ट, ठीक है, यहाँ पे हम लेंगे, ठीक है। तो हमने यहाँ पे बना लिया। अब हम यहाँ पे क्या करते हैं, हेडर, और यहाँ पे हम लिख देते हैं भाई, यहाँ पे देख सकते हो खुद ही बता रहा है कि यहाँ पे अब तुम्हें क्या देना है, यहाँ पे तुम्हें इसे लोकेशन पैरामीटर देना है, ठीक है। तो यहाँ पे हम सिंपली लोकेशन लिख लेते हैं, लोकेशन, और इसके अंदर इसके बाद हमें क्या देना है, उस यूआरएल का एड्रेस जहाँ पे हम इसे रिडायरेक्ट कराना चाहते हैं, ठीक है, एड्रेस। तो ये हो गया हमारा। और या बाकी तो ठीक है। अब देखो, अब यहाँ पे जैसे हेडर लोकेशन एड्रेस यहाँ पे हमने फंक्शन बना लिया, वैसे ही हम इसमें एक और फंक्शन बना लेते हैं, ठीक है। तो हमने यहाँ पे अपना एक रिडायरेक्ट का फंक्शन बना लिया। अब इस फंक्शन को हम यूज करेंगे। मैं रजिस्टर पे आता हूँ, register dot action dot P H P पे आता हूँ और एल्स में लिख देता हूँ भाई अगर कुछ ऐसा होता है तो हेडर, सॉरी हेडर कह रहा हूँ, this F N arrow sign, हम फंक्शन क्लास के किसी भी public variable public member function को ऐसे एक्सेस करते हैं। हम उस इंस्टेंस का नाम लिखना है जैसे कि हमने यहाँ पे क्रिएट किया है, और एरो साइन देन उस फंक्शन का नाम, जैसे कि हमारे केस में रिडायरेक्ट है तो मैं यहाँ पे सिंपली रिडायरेक्ट लिखता हूँ। रिडायरेक्ट कहाँ रिडायरेक्ट करवाना है इसे, तो भाई यहाँ पे एड्रेस दे देते हैं कि अभी हम कहाँ पे एक्शन डॉट पी एच पी के अंदर है ना, तो बैक जाना है और फिर इसे register dot P H P, register dot P H P पे रिडायरेक्ट करवा देना है, ठीक है। काम खत्म हमारा। अब अगर हम इस पेज को डायरेक्ट एक्सेस करने की कोशिश करते हैं तो देखो हम register dot P H P redirect हो गया, ठीक है। हम इसको डायरेक्ट एक्सेस नहीं कर पाएंगे जब तक पोस्ट कोई फॉर्म यहाँ पे सबमिट हो रखा है तभी हम एक्सेस कर पाएंगे, ठीक है। तो हमने यहाँ पे ये चीज़ तो बना ली है। अब मैं इस चीज़ को सेव कर लेता हूँ। अब अगर डॉलर पोस्ट हमारा सेव रखा है राइट, तो हम यहाँ पे डेटा ले लेंगे भाई कि डॉलर पोस्ट से जो भी डेटा आ रहा है वो यहाँ पे आ जाए, उसका ऐसे स्टोर कर लेते हैं पोस्ट, ताकि थोड़ा बढ़िया लगे। ये हो गया हमारा। अब यहाँ पे जैसे ईमेल आईडी है, पासवर्ड है, ठीक है, और ये सब होना चाहिए, ये भी हम इसका कंडीशन यहाँ पे चेक कर लेते हैं। वैसे तो हम फ्रंट एंड से चेक कर ही रहे हैं, बट हम यहाँ पे बैक एंड से भी कर लेते हैं कि भाई डॉलर पोस्ट के अंदर जो है ईमेल, ईमेल से पहले फुल नेम जो है वो सेट होना चाहिए, और and dollar post email ID भी सेट होनी चाहिए, एंड पासवर्ड भी सेट होना चाहिए, ठीक है। तो ये हमने बना लिया कि भाई ये तीनों कंडीशन ट्रू होनी चाहिए तभी ऐसा हो, नहीं तो क्या हो, सेम रिडायरेक्ट हो जाए, ठीक है। ये हो गया हमारा। और या आई थिंक इसको हम और बेहतर तरीके से लिख सकते हैं, पर हम ऐसे रहने देते हैं। और ये हो गया हमारा। अब यहाँ पे अगर डेटा हमें मिल रहा है तो हम एक एक करके इनको अपने डेटाबेस में स्टोर करवा लेंगे।
हम यहाँ पे सिंपली जाते हैं, यहाँ पे लिखते हैं फुल नेम, ठीक है। तो हम यहाँ पे चाहें तो डेटाबेस में डायरेक्ट डेटा को इंसर्ट करा सकते हैं, यूजर जो भी इनपुट दे रहा है, पर उससे क्या होता है, अगर कोई MySQL इंजेक्शन करने की कोशिश कर रहा है तो हमें डेटाबेस का डेटा एक्सेस कर पाएगा वो, या डेटाबेस में कुछ मॉडिफिकेशन कर पाएगा जो कि हम नहीं चाहते। तो हम यहाँ पे हमारे पास MySQL के अंदर एक फंक्शन होता है MySQL I real escape string, जिसके थ्रू हम स्ट्रिंग को थोड़ा ऐसे सैनिटाइज या वैलिडेट टाइप करते हैं, जिससे हम उसका डेटा को डेटाबेस में स्टोर होने लायक बना देते हैं। तो MySQL का अगर कोई क्वेरी लिख रहा होगा तो भी एज अ स्ट्रिंग स्टोर होगा डेटाबेस में, रन नहीं होगा। तो इसलिए हम यहाँ पे करते हैं ऐसा। तो हम जब ऊप्स में काम करते थे तो हमने उसे बहुत बार यूज किया MySQL underscore real underscore escape underscore string के नाम से वो था फंक्शन। पर क्योंकि हम इस बार पी एच क्या कहते हैं ऊप्स में काम कर रहे हैं और हमने यहाँ पे डेटाबेस का एक ऑब्जेक्ट बना रखा है, तो हम इसके थ्रू भी उसे एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है। मैं यहाँ पे सिंपली लिखता हूँ डीबी रियल एस्केप स्ट्रिंग, और इसके अंदर हमें क्या पास करना है, इसके अंदर सिंपली अपना जो पोस्ट वेरिएबल में डेटा मिल रहा है उसको पास कर देना, कुछ इस तरीके से फुल नेम, ठीक है। तो ये हो गया हमारा, ये फिल्टर हो गया हमारा। सेम हम इसको कॉपी कर लेंगे, तीन बार पेस्ट कर लेंगे, और यहाँ पे फुल नेम की जगह मैं इस बार लिख लेता हूँ email underscore I D, same यहाँ पे भी ईमेल अंडरस्कोर आईडी, और पासवर्ड के लिए भी सेम हम ऐसे ही कर लेते हैं पासवर्ड, ठीक है। और यहाँ पे हम लिख लेते हैं पासवर्ड, पासवर्ड। अब पासवर्ड को हम क्योंकि इनक्रिप्टेड फॉर्म में रखना चाहते हैं तो हम इस पूरे को MD5 में रैप कर देते हैं ताकि वो इनक्रिप्ट होकर डेटाबेस में जाए, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से हमने फुल नेम, ईमेल आईडी और पासवर्ड अपने यहाँ पे बना लिया है, ठीक है। मैं इस चीज़ को सेव करता हूँ यहाँ पे, और नीचे की तरफ आते हैं, यहाँ पे हम इंसर्ट करते हैं। तो इंसर्ट करने के लिए हमने यहाँ पे डीबी का इंस्टेंस यूज़ करना है। हमें सिंपली यहाँ पे डीबी लिखना है और इसके सबसे पहली क्वेरी यहाँ पे लिखनी है। क्वेरी के अंदर हम लिखेंगे भाई इंसर्ट इनटू, यहाँ पे फिर हम लिखना है टेबल का नाम जो कि हमारे केस में यूजर्स है, यूजर्स में इंसर्ट करना है, ठीक है। और किन किन कॉलम्स में इंसर्ट करना है, तो फुल नेम, फुल नेम हो गया, ईमेल आईडी हो गया और पासवर्ड हो गया, इन तीनों कॉलम्स में इसे इंसर्ट करना है, ठीक है। तो कह रहा है ठीक है, और हम इसे यहाँ पे सेव कर देते हैं डीबी, ओके। <clears throat> और यूजर नेम पासवर्ड हो गया हमारा, ठीक है। तो ये हमने क्वेरी इतनी लिख ली। अब हम इसके आगे वैल्यूज देनी है हमें, वैल्यूज, वैल्यूज, वैल्यूज को हम यहाँ पे देंगे। सबसे पहले जितने भी स्ट्रिंग होते हैं उनको हम सिंगल कोटेशन के अंदर देंगे, जैसे कि ऐसा, और यहाँ पे सारे ही स्ट्रिंग है तो हम सबको सिंगल कोटेशन के अंदर देंगे। फुल नेम हो गया हमारा, ठीक है। यहाँ पे कॉपी करेंगे, पेस्ट करेंगे। अब फुल नेम के बाद हो गया हमारा पास, हमारे पास यहाँ पे ईमेल अंडरस्कोर आईडी, देन हमारे पास यहाँ पे लास्ट हो जाएगा पासवर्ड, ठीक है, तो ये एरर दे रहा है हमें, ऐसा क्यों हो रहा है? आ, क्योंकि हमने यहाँ पे डबल कोटेशन देना था और हमने यहाँ पे सिंगल दे दिया। ठीक है, सेव कर देते हैं। तो देख सकते हो ये चीज़ हमने फिक्स कर ली और ये हमारी क्वेरी तैयार हो गई। अब इस क्वेरी को हमें बस रन करना है और इसमें अच्छी बात यह है कि तुम्हें रन करने के लिए अलग से कुछ करने की जरूरत नहीं है। जैसे तुमने डीबी क्वेरी लिखी है, माइसिकल क्वेरी को रन कर दिया तुम्हारा, तो तुम्हारा बहुत सारा कोड और टाइम बच गया। ठीक है, अगर मैं इसको यहाँ से सेव करूँ और यहाँ पे आऊँ और रिफ्रेश करूँ, ठीक है, कंटिन्यू पे हम जाएंगे तो लिखा है call to undefined method database real escape string. ठीक है, देख सकते हैं यहाँ पे आ रहा है रियल एस्केप स्ट्रिंग। ओके, तो यहाँ पे देखो हमने यहाँ पे इसे डायरेक्ट रिटर्न कर दिया जल्दी जल्दी में। हमें यहाँ पे ऐसे डायरेक्ट रिटर्न नहीं करना, हम यहाँ पे एक वेरिएबल बना लेते हैं, प्राइवेट वेरिएबल, प्राइवेट प्राइवेट, और इसको नाम दे देते हैं भाई डेटाबेस। ठीक है, ऐसे नाम दे दिया हमने, या हम डीबी नाम देते हैं शॉर्ट फॉर्म में, कुछ इस तरीके से। फिलहाल के लिए ये नल कर देते हैं इसे, नल। और यहाँ पे हम जब न्यू इंस्टेंस क्रिएट करेंगे तो हम क्या करेंगे, दिस डीबी के अंदर ये स्टोर हो जाए। ठीक है, कुछ इस तरीके से। और यहाँ पे हम एक फंक्शन बना लेते हैं, public function, public function connect. ठीक है, इसके अंदर हम रिटर्न करा देंगे क्या, दिस डीबी, कुछ इस तरीके से। और जैसे हमने यहाँ पे नया इंस्टेंस बनाया, साथ ही हम इसके नीचे क्या कर लेंगे, डीबी को फिर से कॉल कर लेंगे। अब इसके अंदर डॉलर डीबी के अंदर ही जो हमारा कनेक्ट फंक्शन है उसको हम कॉल कर लेंगे, कनेक्ट। ठीक है, तो तुम देख सकते हो यहाँ पे क्या हुआ, हमने यहाँ पे नया इंस्टेंस क्रिएट किया, फिर उसी इंस्टेंस का यूज करके हमने कनेक्ट के अंदर से ये डीबी वेरिएबल को डीबी के अंदर डाल दिया। तो हो गया हमारा सेव। और अब हमारे एरर्स फिक्स हो जाने चाहिए। मैं यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ तो देखोगे किसी भी तरीके का यहाँ पे एरर नहीं दिख रहा है। और अगर यहाँ पे आके मैं रिफ्रेश करूँ तो देखोगे मोनोगिरी ईमेल आईडी पासवर्ड यहाँ पे दिख रहा है। अगर अब मैं इसे रिफ्रेश करता हूँ तो देखो एक और आ रहा है कि भाई डुप्लीकेट एंट्री मोनोगिरी फोर की ईमेल आईडी। ठीक है, यहाँ पे हमें एरर मिल रहा है। तो इस चीज़ को चाहो तुम तो ट्राई एंड कैच के अंदर भी रैप कर सकते हो, वहां से भी तुम एक्सेप्शन कैच कर सकते हो। अगर एग्जांपल मैं जैसे हम यहाँ पे जाते हैं, कहाँ गया हमारा register dot P H P, register action dot P H P, और ये जो हम कर रहे हैं इसको हम ट्राई, ठीक है, ऐसे ट्राई और कैच के अंदर अगर हम डाल दें, ठीक है, ये एक्सेप्शन को हैंडल करेगा डॉलर एरर। और यहाँ पे अगर इको करें डॉलर एरर गेट मैसेज को, ठीक है, ये ट्राई एंड कैच को ऐसे ही यूज करते हैं हम। यहाँ पे मैं सिंपली अगर रिफ्रेश करता हूँ तो देखोगे अब ये ज़्यादा स्मूथ एंड हमें एरर दे रहा है। ठीक है, पर इसकी कोई दिक्कत नहीं है। मैं यहाँ पे जाता हूँ और मुझे पता है कि ये डेटाबेस में एक ही टाइप का एरर दे सकता है कि भाई ईमेल आईडी ऑलरेडी एग्जिस्ट है, बट हम इसे ट्राई एंड कैच के साथ भी कर सकते हैं।
ठीक है, और हम इसे खुद से भी चेक कर सकते हैं रजिस्टर करने से पहले। तो सिंपली हम यहाँ पे क्या करते हैं, कॉपी करते हैं इस चीज़ को और उसमें पेस्ट करते हैं, और मैं यहाँ पे क्वेरी चला लेता हूँ कि select select count count all as user, ठीक है, as user, select count as user, जहाँ पे क्या हो, वेयर दो कंडीशंस मेरी ट्रू हो। सबसे पहला जो ईमेल आईडी है वो इक्वल हो किसके, डॉलर ईमेल आईडी के, एंड जो पासवर्ड है वो इक्वल हो किसके, डॉलर पासवर्ड के, ठीक है। तो दोनों कंडीशन अगर ट्रू हो तो मुझे ये क्वेरी चलानी है, ठीक है। मैं डीबी क्वेरी यहाँ पे चला रहा हूँ, देन यहाँ पे देन यहाँ पे हम लिख देते हैं इसे। अब इसे हम चलाएंगे तो जाहिर सी बात है हमें कुछ रिटर्न करेगा, तो मैं यहाँ पे इसको लिख देता हूँ obj is equal to dollar, इसको मैं स्टोर करा लेता हूँ, ठीक है, इसमें डॉलर ओबीजे में या रिजल्ट में, कुछ इस तरीके से, ठीक है। क्योंकि हम यहाँ पे रीड कर रहे हैं, सिलेक्ट कर रहे हैं, डेटा गेट करने की कोशिश कर रहे हैं, तो हमें कुछ रिटर्न करेगा, तो उसको हम रिजल्ट के अंदर स्टोर करा लेंगे। देन यहाँ पे अगर मैं इसे प्रिंट आर करूँ, प्रिंट आर डॉलर रिजल्ट, अब जैसे तुम्हें याद होगा जब हम ऊप्स यूज करते थे तो कैसे कॉल करते थे रिजल्ट को, my S Q L I fetch assoc या my S Q L I fetch row, ये सब, राइट। तो यहाँ पे हम माई एस क्यू एल आई को छोड़ के पूरा लिखेंगे, जैसे यहाँ पे सिंपली लिखेंगे फेच एसोक, ठीक है। यहाँ पे सेव कर दिया हमने। अब हम यहाँ पे आके रिफ्रेश करेंगे अगर, okay, unknown column email ID, email users, okay, table का नाम यूजर्स है, हमने यूजर दे दिया। Email ID unknown column email underscore ID, अच्छा हमने यहाँ पे फ्रॉम नहीं दिया ना, फ्रॉम यूजर्स, ठीक है। तो तुम लोगों को यूजर यहाँ पे वन लिखा आ रहा है, ऐसा लिखा आ रहा है क्योंकि ये ऑलरेडी एग्जिस्ट करता है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं सिंपली जाता हूँ और इस चीज़ को यहाँ पे लिख देता हूँ इफ डॉलर रिजल्ट, ठीक है, ये देखो तो एक एरे है, डॉलर रिजल्ट अगर तुम्हें दे रहा है क्या, यूजर वन। अब तुम्हें पता होगा ट्रू फॉल्स क्या होता है, जीरो फॉल्स होता है, ब्लैंक भी फॉल्स होता है, वन या कोई भी नंबर या कोई भी स्ट्रिंग ट्रू होता है। तो यहाँ पे सिंपली चेक कर लेगा भाई कि अगर ये वन है तो मतलब यूजर ऑलरेडी एग्जिस्ट करता है, और नहीं तो ठीक है खत्म करो यहीं पे। तो यहाँ पे यहीं पे खत्म कर देंगे हम इसको, यहाँ पे लिख देते हैं डाई, इसके नीचे चलाना ही नहीं है, ठीक है। और अगर है तो यहाँ पे नहीं है तो जैसे बात है इसके अंदर चलेगा नहीं तो नीचे आएगा और इस चीज़ को चलाने की कोशिश करेगा और कुछ एरर देगा। अब अगर हमारे इस वैलिडेशन से छूट जाता है तो ये एरर तो कैच कर ही लेगा। तो यहाँ पे हम दोनों ही केसेस में एरर दिखाएंगे, पर ये एरर दिखाएंगे कैसे तो मैं तुम्हें बताऊंगा हम कैसे दिखाएंगे। उससे पहले हम क्या करते हैं, यहाँ फंक्शन डॉट क्लास में जाते हैं और यहाँ पे एरर सेट करने का एक फंक्शन बना लेते हैं, पब्लिक फंक्शन सेट एरर, ठीक है। यहाँ पे हमने सेट एरर का एक फंक्शन बना लिया, यहाँ पे हम वेरिएबल दे देते हैं मैसेज, ठीक है, जो भी हम मैसेज देना चाहें उसको हम कैसे सेट करेंगे, तो उसको हम सेशन के अंदर सेट करेंगे, एरर के अंदर, और ये हमारा डॉलर मैसेज ऐसे सेट हो जाएगा, ठीक है। ये सेट का हो गया, और हम ऐसे एक फंक्शन बना लेते हैं एरर दिखाने के लिए, बस एरर, ठीक है। यहाँ पे इस चीज़ को ऐसे कर लेंगे, और यहाँ पे अभी हम कुछ नहीं करते, हम बाद में देखेंगे कि कैसे हम क्या इस फंक्शन के अंदर लिखेंगे, अभी हम देखेंगे, बट फिलहाल के लिए मैं इतना ही रखता हूँ। अब ये सेट एरर वाला हमारा जो है ये डॉलर अंडरस्कोर सेशन काम अभी नहीं करेगा, क्यों? क्योंकि इसके लिए हमें क्या करना है, इसके लिए हमें सेशन स्टार्ट करना पड़ेगा, राइट। तो मैं सबसे ऊपर जाता हूँ यहाँ पे इस पेज के और सेशन अंडरस्कोर स्टार्ट कर देता हूँ, ठीक है, कुछ इस तरीके से सेशन अंडरस्कोर स्टार्ट हो गया। रिफ्रेश करते हैं, कंटिन्यू करते हैं, तो क्या अच्छा हमने यहाँ पे डायरेक्ट रिजल्ट के अंदर ऐसे पास कर दिया, हमें ऐसे नहीं पास करना ना, हमें यहाँ पे फिर से रिजल्ट को कॉल कर लेते हैं और रिजल्ट के ही अंदर हमें मिल जाएगा क्या, ये वाला फंक्शन फेच एसॉक, ठीक है, बस, और हमारी ये एरर हो जाएगा गायब, हो गया गायब, ठीक है, परफेक्ट। तो हम यहाँ पे सेशन स्टार्ट हमने कर ही लिया, अब हम यहाँ पे एरर सेट कर लेते हैं। तो सिंपली हम यहाँ पे एफ एन फंक्शन को कॉल कर लेंगे भाई, सेट एरर, क्या एरर सेट करना है, ईमेल आईडी हम यहाँ से ले लेते हैं, डॉलर ईमेल अंडरस्कोर आईडी कहते हैं is already registered, registered.
registered, spelling mistakes हो जाती है, ठीक है। तो ठीक है, तो यहाँ पे हमने अपना एरर सेट कर लिया और हम इसे रिडायरेक्ट भी करा देंगे रजिस्टर डॉट पी एच पी के अंदर। तो मैं यहाँ पे कॉपी कर लेता हूँ इसे और यहीं पे हम रिडायरेक्ट करा देंगे। अगर ईमेल आईडी ऑलरेडी रजिस्टर्ड है तो उस केस में कुछ ऐसा करना है, ठीक है। और यहाँ पे हमारे पास एक और केस था भाई कि, आ, हम ये, ये रिडायरेक्ट करा रहे थे अगर हमारा, आ, फुल नेम, ईमेल आईडी और पासवर्ड अगर सेट नहीं है उस केस में, तो राइट यहाँ पे रिडायरेक्ट करा रहे थे। तो यहाँ पे भी हम एरर सेट कर लेंगे। हमने अब एरर का फंक्शन बना ही लिया है तो हम इसको यूज़ करते हैं। और यहाँ पे हम कहाँ गया हमारा सेट एरर, ये रहा, कॉपी करते हैं, रिडायरेक्ट से पहले यहाँ पे एरर सेट कर लेते हैं, please enter all the required data या प्लीज फिल द फॉर्म, ऐसा कुछ, ठीक है ठीक है। तो ये हमने एरर बना लिया और ये हमारा ट्राई एंड कैच का हो गया। अब ट्राई एंड कैच में क्या होगा, तो यहाँ पे भी एरर दे सकता है किसी वजह से, तो ये हम मान के चल रहे हैं कि अगर किसी वजह से एरर दे देता है तो हमें क्या करना है। अब तुम देखोगे तो हम रिडायरेक्ट फंक्शन को अलग-अलग जगहों पे कॉल कर रहे हैं, तुम चाहो तो इसको और बेटर तरीके से कोड कर सकते हो, बट मैं ऑन द फ्लो जा रहा हूँ, ठीक है। हम कुछ, अ, ऑर्गेनाइज कोड नहीं लिखने की कोशिश कर रहा हूँ, मैं बस ऑन द फ्लो चल रहा हूँ, जो, जो जैसे जैसे चीज़ें मेरे को करनी है वैसे वैसे मैं चीज़ें बनाता जा रहा हूँ। तो यहाँ पे मैं इस सेट एरर फंक्शन को यहाँ पे भी कॉल कर लूँगा, ठीक है। सेट एरर हो गया, हम यहाँ पे मैसेज दे देंगे। अब हम यहाँ पे वो मैसेज देंगे जो हमें एरर से मिल रहा होगा, एरर गेट मैसेज। वैसे तो इसकी जरूरत कभी पड़ेगी नहीं, यहाँ तक पहुंचेगा नहीं है कभी, क्योंकि हमारा ऊपर ही ये कैच कर लेगा एरर को, बट इन केस मान के चलो, ठीक है। और इस अब यहाँ पे ट्राई एंड रन वाले सीन में क्या है कि दोनों ही केसेस में इसे रिडायरेक्ट करवाना है, तो मैं यहाँ पे कॉपी कर लेता हूँ। इस केस में हमें रजिस्टर डॉट पी एच पी पे रिडायरेक्ट करवाना है, पर इस केस में हमें इसे login dot P H P पे रिडायरेक्ट करवाना है, लॉगिन डॉट पी एच पी, ठीक है। और login dot P H P redirect करवाना है साथ में एक सक्सेस मैसेज के साथ कि भाई तुम रजिस्टर हो चुके हो सक्सेसफुली। अब उसके लिए भी हम फंक्शन में एक बना लेते हैं यहाँ पे पब्लिक फंक्शन सक्सेस वाले मैसेज को हम नॉर्मल मैसेज लिख देते हैं कि भाई, आ, सेट मैसेज या सेट अलर्ट, ठीक है, ऐसा कुछ सेट अलर्ट। यहाँ पे हमारा मैसेज आएगा और इसके अंदर हम डॉलर अंडरस्कोर सेशन के अंदर इसको स्टोर करा देंगे, ठीक है, सिंपल है। तो यहाँ पे हम जाते हैं अपने, अ, रजिस्टर एक्शन डॉट पी एच पी के अंदर और यहाँ पे डॉलर एफ एन जैसे ये है सेटर है, मैं सेम इसको कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पे इसको पेस्ट कर देता हूँ। और You registered successfully, ठीक है, यू रजिस्टर्ड सक्सेसफुली यहाँ पे लिखा आ गया, परफेक्ट। अब इस चीज़ को मैं थोड़ा ऑर्गेनाइज कर देता हूँ ताकि तुम्हें ऐसे इतना कंफ्यूजन ना हो, ठीक है। मैं यहाँ पे इस चीज़ को ऐसे कर देता हूँ, ये हमारा पोस्ट हो गया, ये इफ वाला स्टेटमेंट हो गया हमारा, ठीक है। और ये इसके अंदर वाला होगा कि भाई अगर कोई ब्लैंक है तो ना चले, ये फुल नेम हो गया हमारा, ठीक है, रिजल्ट हो गया, यहाँ पे हमने यूजर चेक कर लिया। अब हमारा ट्राई कैच ब्लॉक हो गया, ठीक है। फिर हमारा अगर ट्राई कैच पर तो ठीक है, तो हमने मैंने कोड को थोड़ा ऐसे ऑर्गेनाइज कर दिया। तुम देखो समझ जाओगे, कोड को अगर पढ़ने की कोशिश करोगे तो समझ जाओगे यहाँ पे क्या हो रहा है। हमने यहाँ पे फंक्शन इसलिए बनाया, देखो हम कितने बार यूज कर रहे हैं इस चीज़ को, मैं बार बार इसलिए यूज कर रहा हूँ ताकि तुम्हें दिखे कि अगर फंक्शन का क्या काम होता है। अगर इस फंक्शन को मुझे मॉडिफाई करना है या मैं कुछ भी इसमें चेंज करना चाहता हूँ तो मुझे बस क्लास में जाके चेंज करना है और वो हर जगह चेंज हो जाएगा। तो फिलहाल के लिए हम इतना रखते हैं इसमें, यहाँ पे हम यहाँ पे सेव करते हैं और रिफ्रेश करते हैं, ठीक है। तो तुम देखोगे हम स्क्रीन पे आ गए रजिस्टर डॉट पी एच पी पे, पर यहाँ पे किसी भी तरीके का अलर्ट या पॉपअप हमें नहीं दिख रहा। मैं चाहता हूँ कि यहाँ पे मुझे अलर्ट या पॉपअप दिखे, तो हम कैसे दिखाएंगे? तो हम यहाँ पे पॉपअप बनाने के लिए हम यहाँ पे जाते हैं SweetAlert में, ठीक है। हमारे पास SweetAlert करके एक लाइब्रेरी होती है जावास्क्रिप्ट की, जिसके थ्रू हम पॉपअप मैसेज दिखा सकते हैं, देख सकते हैं यहाँ पे। अब यहाँ पे नॉर्मल मैसेज ऐसे दिखता है और SweetAlert का मैसेज तुम्हें कुछ इस तरीके से दिखता है, ठीक है। तो हम इसको ऐसे यूज करेंगे। तो इसको इंस्टॉल करना बहुत ही आसान है, ये फ्री ऑफ कॉस्ट है सबसे बड़ी बात, और काफ़ी बढ़िया है। देख सकते हो अलग अलग तरीके से यहाँ पे मैसेज तुम्हें दिख रहे हैं, ठीक है। तुम जो इनमें से जो चाहो वो तरीका इस्तेमाल कर सकते हो, तुम्हारे ऊपर है। तो यहाँ पे मैं जाता हूँ और इंस्टॉलेशन पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे मुझे ये लिंक मिल जाएगी, इसको सिंपली मुझे कॉपी करना है। और कॉपी करने के बाद हम इसे क्या करेंगे, हम अपने इसे फुटर में डाल लेंगे। फुटर डॉट पी एच पी हमने बनाया था एसेट्स इंक्लूड्स के अंदर, यहाँ पे हम डाल लेंगे, ठीक बॉडी टैग खत्म हो रहा है जहाँ पे उससे पहले, ठीक है। और इसके नीचे हम डालेंगे स्क्रिप्ट स्टार्ट स्क्रिप्ट एंड, कुछ इस तरीके से। ओके, तो ये हो गया हमारा। और या आई थिंक ठीक है, तो ठीक है, तो ये हमने इंक्लूड कर लिया। अब हमें कॉल करने के लिए बहुत ही सिंपल तरीका यूज करना है, हमें ज़्यादा ये नीचे कुछ देखने की जरूरत नहीं, हम सिंपली ये इस वाले को देखेंगे। यहाँ पे हम इसे कॉपी करते हैं, ठीक है, यहाँ पे हमने इसे कॉपी कर लिया। अब अगर मैं फुटर में इसे लिखूं कुछ इस तरीके से डायरेक्ट, और यहाँ पे आऊँ रिफ्रेश करूँ इस चीज़ को, तो good job you click the button लिखा आ रहा है, राइट। और ऐसे देखो तो हमें यहाँ पे गुड जॉब की जगह सिर्फ यहाँ पे लिखना है। यहाँ पे अगर मैं रिफ्रेश करूँ इस चीज़ को और यहाँ पे रिफ्रेश करूँ तो देखो क्या आ रहा है, good job you click the button, ठीक है। अब यहाँ पे ओके का बटन आ रहा है और मैं चाहता हूँ कि हमें ये गुड जॉब वाला टेक्स्ट ना दिखे, ठीक है। यहाँ पे हम इसे नल दे देते हैं, हमें सिर्फ क्या चाहिए, हमें ये चाहिए। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ उस मैसेज को जो भी मैसेज हमने पास कराया है।
इस चीज़ को हम यहाँ पे ऐसे नहीं करके कैसे करते हैं, इसको कट कर लेते हैं यहाँ से, ठीक है। हम अपने function dot class dot P H P पे आते हैं, देखो सेट अलर्ट और एरर यहाँ पे दिख रहा होगा, राइट। तो यहाँ पे जैसे एरर है, मैं एरर वाले पे पहले काम करता हूँ। यहाँ पे मैं क्या इको कराना चाहता हूँ, क्या दिखाना चाहता हूँ, ठीक है। तो हम सिंपली इस फंक्शन को कॉल करेंगे। अब हम चेक करेंगे भाई इफ हमारा डॉलर अंडरस्कोर इस सेट सेट है क्या, क्या डॉलर अंडरस्कोर सेशन एरर अगर सेट है तो क्या करना है, सेट है तो करना है हमें ये, हमें यहाँ पे इको करना है इस चीज को, ठीक है। हमें यहाँ पे इको करना है इस चीज को, और मैं इसको थोड़ा ऐसे शॉर्ट में कर देता हूँ, ठीक है। हमें यहाँ पे इको करना है इस चीज को, बस। अब swal dot fire null message, message जहाँ पे है मैसेज की जगह हम दे देंगे हमारा मैसेज जो भी सेशन इसमें स्टोर हो रखा है। तो मैं सिंपली जाऊंगा सेशन, यहाँ पे लिख लेंगे हम एरर, इसको कंकेटिनेट कर देंगे, ठीक है। ये हो गया हमारा। अब इस फंक्शन को हमें बस कॉल कर लेना है अपने एफ एन वेरिएबल के थ्रू। तो अगर हम इसे अपने रजिस्टर डॉट पी एच पी पे यूज़ करना चाहते हैं तो हमें इसे इंक्लूड करना पड़ेगा। अब हर पेज पे अलग अलग इंक्लूड करने से अच्छा है मैं सीधा हेडर डॉट पी एच पी जाके इंक्लूड कर दूं सबसे ऊपर, ताकि मैं इसको जहां चाहूँ पूरे पेज पे वहां यूज़ कर पाऊँ। मैं सिंपली यहाँ पे जाता हूँ और यहाँ पे लिख लेता हूँ रिक्वायर, क्या है रिक्वायर, तो रिक्वायर है भाई करंट करंट जो डायरेक्टरी है उसके अंदर हमें एसेट्स में जाना है, एसेट्स उसके अंदर हमें जाना है क्लास में, और उसके अंदर function dot class dot P H P को यहाँ पे लिंक कर लेना है। मैं यहाँ पे आके रिफ्रेश करता हूँ तो देखो किसी भी टाइप का एरर नहीं आ रहा। तो मैं अब यहाँ पे अपने फुटर पे जाता हूँ और यहाँ पे स्क्रिप्ट के अंदर, क्योंकि वो एक जावास्क्रिप्ट कोड है तो उसको चलाने के लिए हमें script start script ending tag लिखनी पड़ेगी। तो यहाँ पे स्क्रिप्ट के अंदर मैं लिखूंगा कुछ इस तरीके से, या हम चाहें तो script start script ending tag भी उसके अंदर लिख सकते हैं, बट हम ऐसे लिखते हैं, हमें पता है कि वो जावास्क्रिप्ट कोड है। तो यहाँ पे मैं सिंपली जाऊंगा और यहाँ पे डॉलर एफ एन एरर कुछ इस तरीके से लिख लेता हूँ। यहाँ पे आके रिफ्रेश करता हूँ, व्यू पेज सोर्स में जाते हैं, देखते हैं ये चीज़ क्यों नहीं चली। तो यहाँ पे एरर आ रहा है undefined variable dollar F N. अभी बोल रहा है भाई अनडिफाइंड वेरिएबल डॉलर एफ एन, ऐसा क्यों बोल रहा है? ओह, हमने ऊपर जो फाइल लिंक की है वहाँ पे पीएचपी स्टार्ट नहीं किया है, कुछ यहाँ पे बस क्वेश्चन मार्क एंगल ब्रैकेट के साथ छोड़ दिया है। अब यहाँ पे हमने स्टार्ट कर दिया है, हम रिफ्रेश करते हैं, देखो हट गया। और नीचे आते हैं तो नीचे देखो स्क्रिप्ट स्टार्ट और स्क्रिप्ट एंड के अंदर ब्लैंक है अभी, क्योंकि किसी भी तरीके का एरर नहीं है।
राइट। यहाँ पे आते हैं, रिफ्रेश करते हैं। अब देखो यहाँ पे हम सेम ईमेल आईडी का यूज़ करके स्टोर करने की कोशिश करते हैं, रजिस्टर। तो यहाँ देखोगे यहाँ पे रिडायरेक्ट हो गया, बट अभी भी एरर नहीं दिख रहा कुछ, ऐसा क्यों हो रहा है? Register dot action dot P H P पे हम यहाँ पे आए, ठीक है, यहाँ पे हमने चेक किया ये ठीक है, ठीक है हमारा। फिर हमने चेक किया कि भाई यूज़र रजिस्टर्ड तो नहीं है, यूज़र रजिस्टर्ड है और रजिस्टर्ड है तो सेट एरर करना है, email ID is already registered, और रिडायरेक्ट कराना है रजिस्टर्ड डॉट पी एच पी पे। सेट एरर में हमने यहाँ पे जाए गए फंक्शन, अच्छा हम यहाँ पे सेशन यूज़ कर रहे हैं पर हमने यहाँ पे स्टार्ट नहीं किया सेशन, इसलिए वो डेटा सेशन में कभी स्टोर ही नहीं हो रहा। तो हम एक काम करते हैं ना, हम यहाँ पे जाते हैं register dot action dot P H P पे, रजिस्टर डॉट पी एच पी पे, और जो register dot action dot P H P जो सेशन स्टार्ट है इसको हम कॉपी पेस्ट कर लेते हैं और फंक्शन के अंदर भी पेस्ट कर देते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे हम जाते हैं फिर से one two three four five six register, तो देखोगे यहाँ पे swal dot fire null होमोनोगिरी is already registered यहाँ पे कोड लिखा आ रहा है, पर ये चला नहीं। अब ऐसा क्यों हुआ? ठीक है, ये चला नहीं, पर ऐसा क्यों हुआ? अब देखो तो तुम देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, नल तो गया ठीक है, पर ये देखो तो ये डायरेक्ट ऐसे आ रहा है, ये स्ट्रिंग के फॉर्म में नहीं है, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे F12 दबा के देखूँ तो मेरे को यहाँ पे कॉन्सोल में पक्का एरर देखने को मिलेगा, देख सकते हो यहाँ पे एरर्स हैं, ठीक है। तो मैं वापस से अपने function dot class dot P H P पे जाता हूँ और इस चीज़ को स्ट्रिंग एज एन स्ट्रिंग हमें पास करना है, तो इसके अंदर मैं सिंगल कोटेशन यहाँ और सिंगल कोटेशन यहाँ दे देता हूँ। अभी एज एन स्ट्रिंग आएगा, ठीक है। तो अगर मैं अब यहाँ पे जाऊँ फिर से और यहाँ पे one two three four five six करूँ, नेक्स्ट पे क्लिक करूँ, तो यहाँ पे एरर आना चाहिए, पर एरर नहीं आया। ओके, नल ऑलरेडी रजिस्टर्ड, ठीक है, सक्सेस। अब क्यों नहीं चला? तो सब ठीक है हमारा। ओके, हम नल नहीं दे सकते, ठीक है। तो यहाँ पे हम ब्लैंक स्ट्रिंग दे देते हैं कुछ इस तरीके से, और यहाँ पे आके रिफ्रेश करते हैं तो देखोगे होमोनोगिरी इज ऑलरेडी रजिस्टर्ड यहाँ पे लिखा आ रहा है, ठीक है। और यहाँ पे हम ओके करेंगे, ये हो गया हमारा काम, ठीक है। तो एरर हमारा परफेक्ट तरीके से शो हो रहा है अब, ठीक है। हमारे जो, जो गलती हुई थी वो हमने यहाँ पे कर लिया फिक्स। तो इस चीज़ को हम कैसे करेंगे, ठीक, चलो देख लेते हैं। यहाँ पे स्वॉल डॉट फायर लिखा हुआ है और यहाँ पे सक्सेस लिखा हुआ है। सक्सेस की जगह हम यहाँ पे कर देते हैं अब एरर। तो हमने यहाँ पे एरर दिखाने का तो बना लिया। अब एरर जैसे हमने दिखाया वैसे हम यहाँ पे इस पूरे फंक्शन को कॉपी कर लेते हैं, सक्सेस का भी बना लेते हैं कि भाई यहाँ पे सक्सेस का मैसेज कैसे दिखाना है या नॉर्मल अलर्ट कैसे दिखाना है। तो यहाँ पे नॉर्मल अलर्ट लिख देते हैं ऐसे अलर्ट, और यहाँ पे अगर हमारा जो अलर्ट सेट हो रखा है तो हमें क्या करना है, अलर्ट को यहाँ पे दिखा देना है और एरर की जगह ये क्या होगा, ये सक्सेस का मैसेज होगा, ठीक है, कुछ इस तरीके से। फिर से हम फुटर में जाते हैं और जैसे हमने यहाँ पे एरर लिखा है वैसे हम इसको कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पे अलर्ट लिख लेते हैं, अलर्ट। अब मैं इसे सेव करता हूँ, अब मैं इसे यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ। अब तुम देखोगे तो मोनोगिरी इज ऑलरेडी रजिस्टर्ड लिखा आ रहा है, पर मैं जितने बार रिफ्रेश कर रहा हूँ उतने बार लिखा आ रहा है। पर ऐसा क्यों हो रहा है? ऐसा तो नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये तो बार बार हो रहा है। मैं चाहता हूँ एक ही बार मैसेज दिखे, उसके बाद ये डिस्ट्रॉय हो जाए सेशन से। तो उसके लिए मैं क्या करना पड़ेगा, अब उसके लिए हमें यहाँ पे कुछ करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि हमने function dot class के डॉट पी एच पी के अंदर सब कुछ बनाया है। तो यहाँ पे मैं सिंपली जाऊंगा, यहाँ पे दूंगा भाई जैसे इको हो गया मैसेज मेरा, ठीक है, जैसे मैंने एको मैसेज इको करा लिया वैसे मेरे को अनसेट करना है, किसको, डॉलर अंडरस्कोर सेशन एरर को, ठीक है, इसको अनसेट करना है। सेम इसे कॉपी कर लेते हैं और इसके साथ भी हमें यही करना है। अलर्ट एक बार दिख गया तो उसे हम अनसेट कर देंगे ताकि वो डिस्ट्रॉय हो जाए। मैं इसे सेव कर लेते हैं, यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ, देखो एक बार मैसेज दिख गया, ओके किया हमने। अब वापस रिफ्रेश करोगे तो तुम्हें मैसेज नहीं दिखेगा। तो ये हमारा परफेक्टली काम कर रहा है लॉजिक। ये काफी कूल चीज़ है अगर तुम सीखने में इंटरेस्टेड हो, बनाने में इंटरेस्टेड हो तो। अब मैं यहाँ पे सिंपली जाता हूँ फिर से मोनोगिरी, यहाँ पे लिखता हूँ भाई वो मोनोगिरी, यहाँ पे लिखता हूँ one two three four five six, यहाँ पर रजिस्टर करता हूँ तो देखोगे who Monogiri is already register, मैं करता हूँ ओके। अब यहाँ पे मैं नया अकाउंट रजिस्टर करता हूँ, मोनोगिरी who Monogiri at the Gmail dot com. पर अभी चीज़ देखो तो हम यहाँ पे रिडायरेक्ट करवा रहे हैं register dot P H P में, log in dot P H P पे, कहाँ गया हमारा, ये रहा log in dot P H P पे रिडायरेक्ट करवा रहे हैं, बट अभी हमारा log in dot P H P है नहीं, ठीक है। तो मैं इसे वापस से रजिस्टर डॉट पी एच पी कर देता हूँ ताकि हम उस मैसेज को देख पाएँ, क्योंकि log in dot P H P redirect होगा तो log in dot P H P अभी हमने बनाया नहीं है, तो ये इनवैलिड पेज का एरर देगा। तब मैं जाता हूँ और यहाँ पे एक नया ईमेल एड्रेस डाल लेता हूँ और यहाँ पे पासवर्ड डाल लेता हूँ one two three four five six. Then यहाँ पे रजिस्टर पे क्लिक करता हूँ। अब जैसे मैंने रजिस्टर क्लिक किया तो देखो ये रजिस्टर सक्सेसफुली का यहाँ पे मैसेज आ गया मुझे, पर ये एरर दे रहा है अभी भी। तो मैं फंक्शनल क्लास पे जाता हूँ और यहाँ पे देख लेते हैं क्या दिक्कत है। Sweetalert fire session echo alert success, नहीं ठीक है, स्वेलेट फायर अलर्ट ये तो हमारा ठीक है। हम यहाँ पे जाते हैं एक बार फुटर पे, register dot action footer dot P H P alert, I think ठीक तरीके से काम करना चाहिए पर नहीं कर रहा। ठीक है, एक बार हम देख लेते हैं क्या दिक्कत है। तो हम function dot class dot P H P के अंदर जाते हैं और यहाँ पे इस चीज़ को अनकमेंट कर लेते हैं। यहाँ पे रिफ्रेश करते हैं, यहाँ पे जाते हैं मोनोगिरी, यहाँ पे ईमेल आईडी दे देते हैं दूसरी और यहाँ पासवर्ड दे देते हैं one two three four five six. यहाँ रजिस्टर पे क्लिक किया तो रजिस्टर सक्सेसफुली पर क्रॉस साइन बना आ रहा है और ये मैसेज हट भी गया। ऐसा क्यों हो रहा है? ओके।
हमें लग रहा है कि हम एरर में स्टोर करवा रहे हैं सक्सेसफुल का मैसेज, है ना। रजिस्टर फंक्शन क्लास हमारे यहाँ पर रजिस्टर होने पे देख सकते हो ये सेट एरर है। अच्छा तभी तो सेट एरर पे स्टोर हो रहा है, बट रजिस्टर सक्सेसफुल होने पे सेट अलर्ट सेट करना है हमें। ओके, सेव किया हमने, यहाँ पे रिफ्रेश किया। अब हम जाते हैं मोनोगिरी, यहाँ पे हम एक और ईमेल आईडी देते हैं, यहाँ पासवर्ड देते हैं one two three four five six, next पे क्लिक करते हैं, देखोगे यू रजिस्टर सक्सेसफुली। ठीक है, तो ये हमारा परफेक्ट तरीके से काम कर रहा है। तो इसी के साथ हमने साइन अप का सिस्टम परफेक्टली बना लिया, साथ ही हमने अलर्ट दिखाने का सिस्टम भी बनाया है, जिसको हम आने वाले वीडियोस, आने वाले वीडियोस में बहुत जगहों पे यूज कर रहे होंगे। तो इस वीडियो का अंत यहीं पे होता है और आई होप तुम्हें बहुत अच्छे समझ में आएगा। मैंने जितना हो सके उतना सिंपल रखा है समझाने का तरीका। और बाकी इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी तुम्हें डाउट है, कोई भी क्वेरी है तो तुम नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। मैं जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। बाकी तुम्हें अगर ये Completed Source Code चाहिए तो अगेन मैं बहुत ही रीजनेबल प्राइस पे पूरा सोर्स कोड तुम्हें डिस्क्रिप्शन में दे रखा है मैंने लिंक, वहाँ तुम जाके इसे परचेस कर सकते हो। बहुत ही रीजनेबल प्राइस है, पर मैं नहीं बोलूंगा कि तुम खरीदो। अगर तुम इस पूरी वीडियो को देख के सीख के खुद बनाओगे तो मुझे ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो इसी के साथ इस वीडियो को यहीं खत्म करते हैं एंड मैं मिलता हूँ तुमसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए bye bye, keep learning and keep coding.